सुरे किष्ण परमात्मा अर्जुन को समझा रहे थे ये सुनते ही अर्जुन युद्ध में जाने के लिए तयार हो जाते है इस तरह रत पर बैठ कर युद्ध में जाने के लिए निकले शुरी कृष्ण तब अर्जुन को उन्होंने ऐसा समझाया था पिता जी मैं पिस रत पर बैठूंगा वो तो कुर्क शेत्र में जाने के लिए रत पर बैठा था लेकिन तू किसले बैठेगा क्रिश्ण अरे कर रार्ड़ाव तार्ड़ा था तू कि अँड़ाव फिर पर दो पर फिर तू करों पर दो ये गाना तुम्हारे पिताजी को बहुत पसंद था जब भी उनकी याद आती है पीछे से ये गाना बज़ता रहता है अब पुराज मौके का इंतजार कर रहा है तुम्हें उड़ाने के लिए मौका कभी अपने आप नहीं आएगा उसे हमें बनाना पड़ता है इसे वो नहीं समझ सका सालों साल से तुम्हारा परिवार हमारा साथ देता आ रहा है शिवजी के सामने नंदी की तरह हमेशा मेरे साथ रहता था तेरा पिता एक मक्खी को भी मुझतर भटकने नहीं देता था अब पुराज का आखरी बीटा प्रसाद बड़े गुस्से में है उसका गुस्सा लकडियों के साथ चल जाएगा इस शरीर को नहीं चला सकता क्या हुआ पुछ नहीं हुआ है तुम गाना सुनो मैं अभी आता हूँ दलो अभी आता हुआ है अभी आता हुआ है अभी तेरा पिता तो अच्छा है, लेकिन उसकी नियत खराब है, उसका इलाज डॉक्टर के पास नहीं है, हमें ही इलाज करना पड़ेगा, पानी खरीदने तक की नौबत आ गई है, अब दुश्मनी क्या चीज है, फिर भी तुम मानने वाले नहीं, मौत का भी एक तरीका होता है, बेटे को पहले नहीं मरना चाहिए, छोड़ दो इसे मौत कर जाएगा, पर रुखना मकसद नहीं इसका, मानेगा नहीं, चाहें कोई कुछ भी कर ले, इस गाउं के लोगों से दरता है, मतलब अपना फिर भी निकाले, वो बलता खून हमारा, जब देखे के घबरा जाए, हम छोड़ते नहीं कभी किसी को, इस गाउं के रखबाले है, आजा, आजायार, मुसिबतों से अब ढरना क्या, आजा, आजायार, अब जो भी होगा देखा जाएगा, मुसिबतों से अब दरना क्या, आजा, आजायार, अब जो भी होगा देखा जाएगा सससा गरिजरिजा डिगमा गरिजा मगरिजर्चा करिशन दो है मैंने हूँ पर पीछे से रथ चलाओंगा मैं बुद्ध के जैसे मैं शान्ती का प्रस्ताव लाऊंगा अरे बाबा जब पकड़ू तो फुल भी तो खिल जाए भा मुझे से या पोट्रा भी जल देखे मुझे चाकू लेगे मेरे बिचे बढ़ जाए या हम यहां के शहजादे हार की सी से न माने कोई जो मारे ने आया दो भ्यार से उसे हम मिलके समझाए कृष्णा हमारा कुछ नहीं है करन के छोटे भाई हम आजा आजाया उस उबतों से अब धर ना क्या आजा आजाया अब जो भी होगा देखा जाएगा आजाया है देखो बन मोजी जोश रंगीला बोलो तो कुछ कर जाएगा पर रुकना मकसद नहीं इसका तो बलता खुन हमारा सब देख के घबरा जाए हम जोड़ते नहीं कभी किसी को इस गाउं के रखवाले हैं हम हम जोड़दे आजा आजाया दोसीभा तुझे अब ढर नांग्या आजा आजाया अब जो भी होगा देखा जाएगा आप बोल भाई कृष्टा अरे कहा यार कुछ लोग मेरा पीछा कर रहे है अरे बचा ले भाई अरे मैं तो इस वक्त शहर में हुए अरे मैं यहां बुतिवत में हो तु शहर में है हां है हलो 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 सुनाई नहीं दे रहा है अब सुनाई दे रहा है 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 यह यह उविश्यल दे आज़ और याज़े होग आज़न लोगों के लिए क्रिकट बिटिंग करने से मना किया था अबने हीरो के लिए लगाई अ कर दो किसने कहा था यसा वो जीते का नहीं किसने कहा था देखा तुम लोगोंने हमारे एरिया में हमारे हीरो के खिलाफ कुछ भी बोलने से बच्चे भी भगा भगा के मारते हैं तो भला मैं मार की क्या करूंगा जो करेंगे वही करेंगे एए चल फोन लगा देखो एक ही तरफ देखो दूसरी तरफ देखने की कोशिश मत करना मुसी बता जाएगी चल जाएगा यार तुने तो कमाल कर दिया इतनी हिम्मत कहां से आई हिम्मत मेरा सेर आपने हीरो के बारे में बोलने पर जंता भड़क जाती है यह पता था तो उन्हें भड़काने पर हम भी भड़क गए अब पूराज की इज़त में टे में मिल गए दामाद जी इसकी माँ ने पांच लड़कों को पैदा करके बड़े प्यार से पाला हुने पांडों के जैसे राज्य करेंगे ऐसा सोचा था उसने लेकिन मेरे तीन बीटों को एक दिन में मिट्टे में मिला दिया उस राजनात ने मेरा चौथा बेटा धरम उनकी तरफ है यह कहकर मुझे ही नीतिगा बोत कराने लगा था आखिर उसके याद में समाधिया बनानी तक वो चुप नहीं रहा और मारा गया वो और यह बेकार नालायक उससे प्रानों की भेक लेकर जिंदा वापस आ गया ऐसा नालायक बेटा मुझे नहीं चाहिए मुझे मारी चाहिए जिसने रावन के लिए हिरन का रूप ले लिया था अब तो तुम हमारे बारे में सब को चान गया हो ना मेरी बेटी तो मैं तुम्हें दूंगा ही साथ मैं तुम हमारे वारिस भी बनोगे मेरी जाइदाद भी तुम्हारी है और मेरी दुषमनी भी तुम्हारी है वचन दो बेटा उस राजनात को और उसके पूरे परिवार को मिट्टे में मिला दूगए ऐसा वचन दो बेटा अगर दामाद पर इतना प्यार है तो इसे जाएदाद दो पिता जी लेकिन दुश्मनी सिर्फ मेरी है यही आखरी मौका है रामराज यह लो चालिस लाक रुप बाकी अगले मैंने कठे करके दे दूँगा यह बात राजनात के कान में और मुझे छास पिलाओ गला बहुत सुक्रा है वैसे तुम शादी कब करोगे दाड़ी भी सफेर हो रही है हमारे गाव में बहुत अच्छा रिष्टा है एक बरहाक हो तो बात कर लेता हूँ शास पिली न तुमने अब निकलो यहां से पैसे घर पे पहुंचा दो अरे मैंने गल्ट क्या बोला शादी तो करने को बोल रहा हूं लगता है आप मामला नहीं जानते हैं महालक्ष्मी नाम की एक बहन इसकी उसकी शादी की बेना यह करेंगे तो अच्छा नहीं होगा न तो करते क्यों नहीं कुंडली में कोई दोश है क्या ग्रहों ने भी अच्छा नहीं होगा भूलना मत चाचू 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 तुझी क्यों बांद रख रहे चर बाहर जा क्यों बेर इतनी धर बहुत है क्या तल्वार से सर उडाने के सर कड़के नीची आ जाएगा यह तू क्या कर रही है लड़की के हाथ में हमेशा कर्ची अच्छी लगती है तल्वार नहीं दादी मा वो सब तो आप जैसे औरतों के लिए है महालक्षमी के लिए नहीं चाचू कहा है पीछे आंगन में होंगे जा चाचू चाचू आप आईए मेरे साथ अरे अरे क्या हुआ पेटी जल्दी च का मतलब तीवी देखते हुए सेफ खाने जितना असान समझ रही है क्या सुनो पढ़ाय वड़ाय बहुत हो गई मेरी बात मानो तुम शादी कर लो चाचू बताया था ना मैंने बताया था ना मैं बता चुकी हुँ ना डिकरी पास किये भी ना मैं शादी नहीं करूंगी मेरी शादी के कार्ड पर महालक्षमी भी यह होना ही चाहिए तेरी बेकार डिगरी तू लेगी कब और मैं कब तेरी शादी देखके मरूंगी इस साल में पास प्रार्थना मंदिर में होनी चाहिए और कॉलेज में होनी चाहिए सिर्फ पढ़ाई यहां परिक्षा देने आई हो वो काम करो सर्फ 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 सर् है महालक्षमी अरे तुम यहां कैसे सर्टिफिकेट्स लेने आई हूँ यहां अरे बताना प्राइब मेरी शादी अल्मॉस्ट कंफर्म हो चुकी है सुपर सुन अगर शादी में नहीं तो मार डालूंगी मार देना और क्या ओ सौरी सौरी मैं बाद में बाद में आई लव यू टू घर पर बुडिया छोड़ती नहीं है बस मेरी शादी को लेके बैठी हुई है भगवान पास होने का तो चांस ही नहीं है डेफिनेटली फेलो जाओंगी एक कोश्चन का भी ठीक से आंसर ने लिखा मैंने यहां लिखा मैंने 15 डिजाइन बनाए है यहां 26 यह मैं हूँ हो हमारी हीरो हमारे दिलों के सूपर हीरो अरे महालक्षमे लगता एक्जाम खत्म हो गया है इस बार पास हो जाओगी है इंग्लीज मैं फिर से लटकोगी अगर तुम्हें कोई हेल्प चाहिए तो बोलो मैं आ जाओंगा और तुम्हें अच्छे तरह सिखा दूंगा एंग्लेश हेल्प हो भी तुम मुझे करोगे जरा मुझे तुम वीक की स्पैलिंग बताओ इस वीक की या लास्ट वीक की कि कितने पैंस हों यहां एक बेकर बंदा मेरे दिमाग घर है को न हो फोन पर लवर है कोई भी बिए तुम्हें क्या लेना देना देखा लवार है तभी तो इता बढ़क रही है वैसे मुझे छोड़कर तुमसे कोई प्यार नहीं कर सकता कोई नहीं कोई एक हो तो बता दो सिर्फ एक को महालक्षमी को अगर ओके है तो मुझे भी ओके है हाथ नीचे कर राजेश इजद का कछरा हो रहा हाथ नीचे कर समझ गया ना पस मेरी ओके करने की देर है मुझसे प्यार करने के लिए तुम जैसे ना जाने कितने यह सारे लोग लाइन में खड़े हो जाएंगे अच्छा तो आज मुझको भी इनके साथ शामिल कर रही हो तो उनमें से एक ही हो क्यूं देखो इनके साथ मुझे मत मिलाओ तुम यहीं रुको अभी बताता हूं यह इस पैट से घुमाऊंगा तो चक्का जाएगा काड़ी पे बैठो बॉल डालना इधर देखना है उसका भाई आया है मेरे पिताजी ने थेटर लिया है यह ऑपरेटर की मुझे नौकरी दी है कुछ समझ में नहीं आता किसने को क्या हुआ या रामराज को देखते काप ने लगता है महालक्ष्मी सामने आते है तो लड़ता है वो बश्पन से ऐसी है हम एक साथ पड़े है वो सब बताना है तो पंदरा साल पीछे जाना पड़ेगा हमें महालक्ष्मी को किसे ने आइलाव यू कहा था तुम मैंसे कौन है जो मेरी बहन से प्यार करता है हां और किसने कहा मेरी बहन को आइलाव यू तुमने ही ना वो मैं ही था देख मेरा हाल क्या हुआ था एई कृष्णा मुझे तुम परिशक है चै वो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं उसको देखने से उल्टी आती है बस उस दिन से इंडिया पाकिस्तान की तरह लड़ते रहते हैं वैसे महालक्ष्मी का इलव यू किस ने का आता आज तक वो राज राज ही रह गया तुम्हें शर्म नहीं आती इतनी सारे लोगों के सामने मुझे ची मुझसे बात मत करो अरे अनकिंद क्रूमों उस्चा अब क्या है हमारे बारे में तुम्हारे भाई को पता चला तो तुम्हारा एकजामेंग ड्रोइंग डालना तो चोड़ो मेरे फोटो पर माला डलनी हो कि अगी कोई द्रामा नहीं है टीवी सीरियल को ने छे हमाने प्यार की कहाने किसी भी पनतानी सिवाएً आपने पहर को बता सकती हो वोUST कि आखिर अगर मेरे भाइय नेज़ तुमसे पूछा था कि इतना डरते हो तो मुझे प्यार क्यों तुमने मेरा तार है कि मेरी हिम्मत सब कुछ तुम से लिगी ह। मेरी हसी तुम हो मेरा सपना तुम हो हम दोनों बस एक है जान लो बादाई कर देना साथ ना झोल ना मेरे तुम हो जाना ये जान लो जहां भी तुम जाओ साथ रहू तेरे दूरी ना होगी ये जान लो जाने ना दूँगी अब छोड़ो ना सा तेरा चन्मों का बंधन है ये जान लो तेरी नजरों ने ऐसा इशारा किया तुझ से मिलके ये दिल मेरा मंदिर बना तू है मेरी जाँ मैं हूँ तेरी जाँ आओ एक दूजे में खो जाए ये बारशी ने इग बिच्डेना कभी साथ ही साथ बरस्ते जाते ऐसे ही बिच्डेना हम दोनों कभी भी जीवन बल रहेगा हम दोनों का प्याँ ये बारशी ने इग बिच्डेना कभी साथ ही साथ बरस्ते जाते ऐसे ही बिच्डेना हम दोनों कभी भी जीवन बल रहेगा हम दोनों का प्याँ मैं आना चाहूं तेरे घर दर्वाजा जब तु खोले नादा समझ के आने दिया तो चुमीले के मारे डाला तुने तुम और हम एक है एक दूजे में है ये सच हमेशा रहेगा हमें बंधन हमारा ना जूटेगा हर पल यो ही साथ रहना ये वादा करें इसे पूरा कर लें अंत होगा नहीं प्यार का प्यार ये बंधन दोनों का बंधन दुनिया को ही विदल दालेगा से ये ऐालेगा ये से एक ही से बंधन प्यार में सच हमें बंधन में बंधन आख ये ले लेए जुन एसे शी उजृका ऑ्युनिया प्यार्ण तुम दिलदार जोशीला दिल मेरा पिखला दे तुम खिस्मत बनके आई है मेरी ये जिन्दगी बदले जरूर दस्ते जब एक हो नतिया अलग हो बिना ही होगा समंदर मेरे चाहे अलग हो दिछ रेंगे ना हम हमेशा रहेगा ये साथ प्यार तुझ से कम ना हो मेरी कसम मेरी जान तुझ में है तेरी कसम हम दोनों एक ही है अब जी ना मर ना संगसंग धरती पर जागा है दोनों का प्यार अचैंगा है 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 का दो जागा है तो यही होगा ना सुनो रामराज उस कृष्णा को समझा दो कभी हमारी लड़की की तरफ देखा तो टांगे तोड़ देंगे अगर उसको किछ किया तो मैं तुम्हारी रांग तोड़ दूँ तुम लोगों के लफड़े तुम ही समालो यह मेरा और उसका आपसी मामला है हम दोनों एक साथ पड़े हैं मैं देख लूँगी हमारे बीच हजार वाते होती है ऐसा क्या है दोनों के बीच में मुझे भी बता यह लड़की देखते नहीं संती पैर पर लगी है पर इसे चैन नहीं आज कल वह बहुत जादा उचलने लगा है आप एक पर हाप के दिखिए तो उसके हाथ पैर तोड़ने चाहिए और जो प्यार व्यार कहके पीछे पड़ता है उसे मारना चाहिए उडर फोक है बुराद मुझे तो लगता है कुछ और ही बात है सुनों मर जाओंगी मर जाओंगी ऐसा कहती रहती हो तुम पहले उसी काम पर लगजाओ लेकिन मुझे मत मारो सामया का लूटिशन ट्राइब हो गया से ओल सीटी ग्रीन लेग रूम नंबर 12 हलो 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 है रोको उसके बाद गन भी है अरे ओ सांभा पूजा कर रहे हो क्या क्या मांगा शीव जी से बोलना सांभा कुछ तो मांगा होगा ना क्या ढूंड रहे हो सांभा गन हां सांभा नाम रखकर तुम अपने आपको शीव जी का खास समझने लगे भगवान तो अभी बदले नहीं नालाइकों को भी वर्द देते हैं यह मामूली नालाइक नहीं है सर बहुत बड़ा चोर है इसने अपने भाई के साथ मिलकर सब्वीज के ड्नैपिंग की है और अठारा मर्डर्स दस दिन से तुझे पूरे शेहर में ढून रहते हैं और तू यहां चुपावा है चल तुझे शिव जी से मिलाते हैं अरे रुको तो सही अब लेखेंगे तो टांटेंगे जल्दी से पीलो डॉन्ट शाओ पियो एसीपी श्रीकान हमारी शहर में इन्हें इंट्रोडक्शन की कोई जरूरत नहीं है यह है हमारे आज के गैस्ट नमस्ते सर आपकी कोई करने वालों को जिद्धी कहते हैं चाहे कोई भी प्रेशार आजाया मैं किसी के आगे नहीं जुखता पैसों के आगे भी नहीं जुखता हूं मेरे पुर्खों की इतनी जायदाद है कि साथ पिणिया खा सकती है मेरे पूरी शक्ती मेरे बच्चे ही है टेयर मैं वाल्ड जा गुड़ बाई मम्मी श्री कान लगता है वो ब्रह्मराक्षसी उठ गई है जरा उसे देखिये तो ओके, गुड बॉर्निंग पापा, जस्टी ने मेरी बेट बल सूसू कर दिया है सच कहा रही हूँ जाहो तो जस्टी से पूछ लो जस्टी इस बैग गल तुम ओवरेक्टिंग मत करो अगर बीच में नहीं आती तो अब तक तुममारे हाथ पहर ही नहीं होते पता है असल मैं तुमसे प्यार नहीं किया हो था तो इतने लफदे ही नहीं होते इसका मतलब सारे जगडे मेरी वज़े से होते हैं तुम्हारे लिए तु जान भी दे दूंगा अब खुशो एक चुम्मी दे दूना वो सब शाथी के बाद मैंने बताया था ना बताया था ना अरे फोन पी शुरू हो गई आज लोग तो फोन पी क्या-क्या कर डालते हैं पता है जानती हो जानती हो तुम उपर से पढ़ी लि बहुत हुआ सुनना आप जाके सोजा हाँ ठीक है साले साब उस पर भरोसा मत करना जूटिए वो देख रहा हूं कबसे उनकी बढ़ाई कर रही हो एक बार फोन तो दो बढ़िया सा मूरत है अपनी बात कर लेता हूं हाँ ठीक है देती हूं एक मिनिट बाइया च्छा है पी बात उससे मत टकराओ वो पकड़ता है लेकिन कोड तक खवर नहीं जाती माट डालता है लेकिन दुनिया को पता तक नहीं चलता उससे मत उल्चो कम से कम तुम तुम तो बच सकते हो नहीं तो तुम बेस मिस इंगलिस्ट में आ जाओगे आफ संजरी के आसपास आगें सर तो क्या तुम कुछ नहीं कर सकते हैं हम तो बोर होने पर सिर्फ दारू पीते हैं उसका एक बड़ा भाई है नाम है राजनात वो बोर होता है तो सेम के साथ चेस खेलता है वो भी फोन पर ये है उसकी रेंज वन सेकेंड हाँ बही बच्च स्ल डूटी का बहाना मत करना बच्चों के साथ रेना न ole है हलो एसिपी तुझे दो गुंड़े का समय देता हूं मेरे भाई को छोड़ देगा तो ठीक है नहीं तो तेरे को कुमार दूँ गा एधो घंटे क्यों बस दस मिंट में छोड़ देता अगर उसे मारतेगा तो पॉर्टीनाइट चलो शुरू करो अरे बेटा क्रिश्ना इस बार तो पानी निकलेगा ना बॉलो महालक्षमी महालक्षमी पातों में भी सिग्रेट की पत्पू आती है इसने कहां से देख लिया वहां खड़ी खड़ी तमाशा क्या देख रही है चलना मैं कोई तमाशा नहीं देख रही है स्टाइल मत मारो कहां चली गई कितनी बेकार सीडियां है और इन पत्थरों पर तो चलना मुश्किल हो रहा है चलो चलो जल्दी करो चलो यहां से क्यों यार मुझे ढूंड रहा था ना वैसे आज कल रात कोई नहीं दिन में भी नजर नहीं आ रहा है क्या बात है यार अरे याद आया अपना अशुक है ना वह गाव के बार किसी जोडे को देखकर तुम्हें और मालक्षमी समझ गया था मेरा तो हसी का फवारा चूटा परसो मैं पूरा दिन तेरे साथ था था फिर मालक्षमी के साथ जील के पास कैसे रह सकता हूं जील के बास किसने कहा मैं तो गाव के बाहर कह रहा था अब किसे कवार करोगे रगेर दुम्हें जने बताए था था मोँ भू bash dal नेकी और दुम्हें मुझे भाल के बताए था कावर how to commerce क्या है अ गाव का मतल nggakla자 यहां का मतलब यहां का मतलब यहां नहीं जब यहां जब यह तो कहीं भी Candid तुम्हें साडी पर कर तो में तुम्हें साडीकर तो मेरे देल के तुकड़े हो रहे है तुमिस तरह हूं is यहां तुम्हेल तारीफ कर रहे हो वे चो कहलो तो तो डर करू alive in । कॉन्टर का नजर मैं यह नखने वा लगने वाली गुडिया है यह का कांटर यह मतलब वहां यसी कांटर नहीं दो chỉ का कामंटर गात का यह भेलो से कंसरों तुमने जो मेरी तारीफ किया ना उसकी हागदार तो महालक्षमी है तूने भी देखा क्या यह बताना कौन सी बग अब कि महालक्षमी ने तुछे आख मारी है क्योंकि तू भी उस दिन मेरे साथ में ता अब सब समझ गया मैं अब मारा क्यो है और गया मैं इसे नफरत फिर्ट और तो चेठे हอง तो इसे प्यार करती हो और तो हिता remember gücels mandate इना अच्छे इसले महरा इसें क्यों मारा इसका भी मतलब है उससे प्यार करेंग और तो उसको प्रेम के लिए फ्रेंडशिप छोड़ दू या प्रेंडशिप छोड़ दू अब क्या करें यार दारू बिने से सब भूछाएंगे यार दारू बिना तो ठीक है मगर उससे बूल जाना इट इस इंपॉसिबल यार वैसे मुझे देखकर आख मारी मतलब वह मुझे बहुत प्यार करती होगे यार गलत बाते यार महालक्ष्मी से तो प्यार नहीं कर सकता इसमें गलत क्या है तुझे एक सिक्रेट बताओ पंदरा साल पहले महालक्ष्मी को किसने काता पता है कि मैंने कि किसको बताओं अपना दुख मैं मालक्ष्मी से प्यार करता हो तो तुझे क्यों तकलिप हो रही है तो पूरा तेरी ली तो है महालक्ष्मी कौन है मेरी लवर है रामराज की बैन है रामराज कौन है मेरा साला राजनाथ का राइट हैंड है ये बाद उसे पता चलेगी तो तो कभी तो दारूपी के वापस घर जाते वक्त एक बार सोच ले वो तेरे साथ क्या कर सकता है हमेशा की तरह तो सिग्रेट पिता हुआ घर जाएगा कोई तुछे पीछे से फॉलो करेगा बस तुई एक बार मुड़कर देखेगा वहां कोई नहीं होगा कोई नहीं होगा तो प्राब्लम क्या है यहीं सोच कर तो आगे बढ़ता रहेगा लेकिन वहां कोई तरह इंतसा बिल्कुल लेकिन वह रामराज नहीं याम धर्म राज है यह चाने बगेर उसे गाड़ी में बिठा लेगा तू ब्रेज पर आते ही वो तुझे गाड़ी रोकने के लिए किसली है काटने के लिए तलवार चाहिए ना स्कूल में बाउम छुपाते वक्त तलवार ले आते है जाना उसके बाद काम से बाहर ले जाकर मा रोकने को कहेगा किसली जाने से पहले तलवार करदन पर और तेरा सरधर्दी पर आनाइनने मैं इस नहीं लूगा इसमें रिक्स कैसा आया तो मालक्षमी मिलेगी तो सर गड़िए तो तूसे प्यार नहीं कर सकता तेरे मालक्षमी को चोड़ना होगा ना लेकिन एक स्मॉल चेंज तूझे मेरे प्यार के खादर मालक्षमी से दोस्ति करने का मैंने कब जबान दी कुछ भी बोलता है तू हा बोल रहता अब उतर गए तो ना बोल रहा है अरे भाई-भाई-भाई-प्लीस एक बन कर देना मेरे खातेर प्लीस आग बन कर दे नहीं तो मेरे पिदा जी कर समय तुझे एक दो तीन तुम और महालक्षमी 15 साल से दुष्मन नहीं हो सदियों सदियों के दोस्त हो तुम और महालक्षमी दुसरे को देखे बिना एक दुसरे से बात किये बिना फिर भी बहुत कहरे दोस्त हो केवल उसके मon Swing कि यहां पर के से ग्ती हमेर फ्रेंट्चिम करा हम लुश हो एकम डून अभी कहा Так तो शुन में तो कहा था कि वो जील पर किसे के साथ घूं पना लिए जो चाओ करा पाता है जिसे प्यार करते उसकी गलतियาน फ्री फ्री वो कौन है मैं ही हो मेरे कलम का नाम है अच्छा है और भूल जाओ से वो किसी और से प्यार करती है किसे किसी नाला एक से अरे बाप्रे बागो हो यह तो अपसे ममला है उसको मारू यह कुछ भी करूँ उस पर मेरा ही हक है समझे मुझे नालाएक कहा तो मालक्ष्मी सह नहीं पाई तो फील मत करना मैं समझा दूँगा उसे ए राजेश हां उसने मुझे थपड मार कर उस नालाएक से प्यार करती हूं का है यार हां यार मेरे पिताजी मुझे हमेशा कहते है कि मुझ जैसा नालाएक पूरी दुनिया में नह मैंने सुचा तेरा रिमोट नहीं है, तेरा तो पूरा टीवी नहीं है, ठुुू। नमस्टे नमस्ते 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 साथ अलो अरे वो टेंज रात्मी है तो क्या हुआ, बोल दे उसको डरते हैं क्या, हम पर हाट डालेगा न हालो स्वामी तुम बड़े हिम्मत वाले हो ना उसमें से थोड़ी से हिम्मत मेरी कृष्णा को भी दे दूना तो सब ठीक हो जाएगा मैं तुम्हारे मंदिर के ग्यारा प्रदिक्षणा करूंगी स्वामी अपने कमाल कर दिया इतनी जल्दी मन्नत पूरी कर दी काव में नहीं आउसे बाहर चलो अभी इसको फोन करना था उठा के बात करो ठीक है हेलो अहां बोलो न यह क्या भाईया के साथ हो तुम इतनी मासूमियत कैसे सिच्वेशन देखकर ही तो फोन की आओगा दोनों की जोड़ी बहुत खूब है क्रिश्च्णा ताइम आने पर सब ठीक हो जाएगा तुम कहते थे ना आज तक मैंने तुम्हें भाईया के इतने करीब कभी नहीं देखा जल्दी से हम दोनों की बात कर लों क्या है कि बताने के लिए सही सीन नहीं है बताने के बात सीन क्रियेट होगा अब बात करो अब हलो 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 क्या हो गया है तुम्हें लगता है तेरी शादी में मैं नहीं आ पाऊंगा तु शादी करके बच्चे पेदा करके खुश रहे हां मार डालूंगी अगर आइंदा ऐसी बात की तो तुम्हारे बगर मेरी शादी हो सकती है क्या अब क्या है यह तो नहीं आए तो शादी नहीं होगी, रखो फॉन गला सूख गया है एक बार और दीजी पंडित जी भाई वो लपता है जरूरी कॉल होगा एक बार अटेंड करनू क्या बात कर ले भाई कहा है तू भाई वो क्या है कि में रामराजी के साथ गाओं की सीमा तक जा रहा हूं गाओं की सीमा तक चाहे कुछ भी हो जाए प्रीच के बास मत रोकना भाई प्रीच के बास रोको अब चलो मैं तो युद्ध ही नहीं चाहता है यह धर्म युद्ध कैसा है अब युद्ध करने वाली तलवा श्ट्रू तास एक दूसरे को मारनी वाली वाली युद्ध श्रसार ना आसान क्यों यह भारी आज क्यों अंसा करने वालों से अच्छा है भला करने वाला दर सब जो यह धर है वीरता मेर भई है अरज को भी युद्ध करने से रोका था डर में भगवत कीता में भी इसका महत बताया डर का है अरब चाते होगी कावस क्यों ए तेरे वाजूनी जत्से यह हस्ता ही तुर्वाल को भी हाथ में लाओ चाई तुन नावे दलवा से शादी करोड़ी ए तुझी ना शादी से वी तो तिरा जरहे ना जाद़े प्लान बनाया था अब को राज के बेटे ने तुम्हें मारने का फ्लान बनाया था भाईया ये खून कैसा कुछ नहीं तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं न मुझे क्या होगा कृष्णा को भी कुछ नहीं हुआ ना खाना लगा तुम्हें क्यों आईयो आते हुए किसे ने देखा क्या तुम्हें अरे फोन तो करती मैं आके मिल लेता यहां आरी खून से लत्पत भाईया को देखा तो पता है क्या हुआ मुझे मैं बहुत डर गई थी मैंने सुचा तुम्हें किसी और लड़की से शादी करने चाहिए जो तुम्हारी जिंदगी सवार दे मुझे छोड़ दो कि छोड़ दिया पहले अपने आसू पोचलो बागी की लोग रोएंगे तो ठीक है लेकिन अगर तुम रोगी तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा और अगर तुम हंसोगी अगर हसु तो मुझे तुम्हे तपड तुम्हें मारने और डाटने कार्ख मेना ही है सब शाध्य के बाद ही कहा था नना मैंने कहा था न मैंने incarcerate call मैंने यह पिछले मैने ही खरीदा था तुम्हारे लिए सूपब अभी मन्यों और शशी रेखा की शादी कितनी धूमधाम से हुई थी पता है तुम्हें मुझे तो नहीं पता लेकिन हमारे गाउं में शशी रेखा है कौन ओफो हमारे गाउं में नहीं वो उस फिल्म में देखा था मैंने अभी इंडिया जाना क्या ज़रूरी है भाई वो कहां आ रहा है किस लिए आ रहा है क्यूं आ रहा है ये बात अभी तक किसी को नहीं पता जिड़ी पुलीस अलर्ट हो गई है सत्या डेविड भाई की इंडिया आने की खबर है यहां किसी स्कूल के बच्चे से पूछो तो बता देगा अब उसका आना ज़रूरी है का अल्रेडी वो निकल गए हैं उसे इंडिया छोड़े कई साल हो गए है वो कैसा दिखता है ये किसे को नहीं पता वह से हम उनको पहचानूंगा कैसे वो तुम्हें पहचान लेंगे अमारे बात जो डेविड की तस्वीर है वो भी 20 साल पुरानी है हाँ सत्या तुमने कहा था कि भाई हमको पहचान लेंगे पलाइट आके तो एक घंटा हो गया है ए ए दिखता नहीं है क्या जाँ पर बुरूबर्बर्द यू डूंट वरी सत्या इस सेफ यू रिलैक्स नाओ पिछले 20 दिरों की स्ट्रॉंग इंविस्टिगेशन के बाद मुंबई कमिश्णर ने पत्रकारों से बात करते वे ये कहा कि डेविड इबराहिम का इंडिया में आना ना मुम्किन है वो इतने हिमत नहीं कर सकता ऐसा मुंबई कमिश्णर का मानना है बच्चे बड़ों के नाम पर मंदिर पाट साला बनवाते हैं और बड़े बच्चों के नाम पर दान धरम करते हैं पर मैं क्या कर रहा हूँ मैं तो समाधियां बनाते जा रहा हूँ पूरा परिवार शमशान बन गया है यहां और वहां उसके भाई बच्चे खुशी से त्योहार मना रहे है तेरी कसम खाके कह रहा हो उस राजनाथ के परिवार को यही तफना दूगा अग्ले हफ्ते राजनात का पूरा परिवार गाओं आ रहा है हलो हलो है महालक्षमी टुटिश को मेरीा शादी है तुम्हें जरूराना होगा वहाउ सूपर भाया शालनी की शादी पक्की हो गई है 26 को शादी है उसी मुहरत पे तेरी भी शादी हो जाएगी चाचु भी तुमारे लिए लड़का देख रहे हैं चाचु चाचु क्या आप मेरे लड़का ढूंड रहे हो यह क्या इतनी मिर्ची डॉक्टर ने क्या गहा था पहले ही बहुत ज्यादा है बीपी कांता बाई यह लीजिए तो शादी कर ले तब तेरी बात मानूंगा चाचु कितने बार समझाओं के डिग्री पूरी किया बग मैंने जो काम कहा था उसका क्या हुआ आप चिंता करके अपने बीपी मत बढ़ाईए बीपी ड्रॉइंग करे रंगोली डाले यह पेपर कोरा क्यों न छोड़ दे बिटिया को पासका राने की जमेंदारी अब हमारी है बिटिया पासवास काफी हाई या गोल्ड मेडल चाह अब जाए जगदीश हरे स्वामी जाए जगदीश हरे भागपी जनों के अरचना करवानी है क्या हाँ पंडी जी नाम महालक्ष्मी अहां गोत्र का नाम बताओ पिपल गोत्र अपल गोत्र मुर्वस्वाण लेकिन तो तुम्हारा गोत्र है शादी की बात बदल जाएगा तो तो तु तो यह सबने हो तो तो किया थे मुझे कंफ्यूस किया किया तु यह हो तौछ मै यह वातकर तु निखल कि आगे कहां तक दुझिजे आँ हा ह हा ह चलो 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 नहीं हा है बिचाडी ठूंटे यहां तक हागईयblack receivers प्रृक्ष्मी पीचारी नहीं कभी आर तुमने सही कहा ता मालक्ष्मी मुझे मारने और डाटने का अधिकार सिर्फ तुम्हें है ऐसे दोस्तों स्रिफ हल के लिए काम आते हैं चल भग भग बेकार में सता ने आगिया हुँ हो गया इसे लिए मैंने डिसाइड किया है कि अपने दिल के बाद कहू बोलो वो बोलने को कह रही है अब चले है अरे रे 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 रुक हम दोनों को कुछ देर के लिए केला छोड़ देना प्लीज कुछ कहना चाहते थे वो क्या है कि I love you यही बात यह कहना चाहरा है अब तक तोने मेरी बहुत मदद की लिकिन आए-ल अभी looks मुझे बोला था ना यारं यही बात मेरे भाईया के सामने डर बगार बुलसकते हो मुझे और अडर तुमारे भ़ए को ही क्या किसी के भी बाई को बोल सकता हो थेटर के उपर teaches मेरी फ्रेंट शालनी के शादी पक किया हो गई है तो फिर रोते हुए कियो बता रही हो यह तो शुप समा चाहर है तुम भी क्या कहा घर वाले मेरे लिए भी रिष्टा डूण रहे हैं अब शादी पोस्पोन करने की शक्ति मुछ में नहीं है इसलिए कि इसलिए मैंने टेय कर लिया है अपने प्यार की बात भाइया को मैं ही बता देती हूं तब तो तुम्हारा भाया पक्का हम दोनों को मारडशे मैं अगर किसी और से शादी करनी पड़े तो मैं भी मर जाओंगी अगर उनसे पूछेंगे तो वह तुम्हें तुम पागल होगी हो क्या तुम इस जनम में तो उनसे पूछ नहीं पाओगे मेरा भाई जब तक रिष्टा लेकर नहीं आएगा तुम शादी करने वाले नहीं हमारा सांप्रदाय भी तो यही कहता है ऐसा ही प्लाइन करते हैं मैं अगले हवते शालवी की शादी में जा रही क्यों मेरे वापस आने कि पहले तुम शादी की डेड़ पकी कर लो चाहें कुछ भी हो जाए तब तक मुझसे ना तो बात करना ना फोन करना मुझे नहीं मिनने की कोशिश करना मालक्ष्मी महालक्षमी, कुछ कहना चाहती हो, तुम अपने भाई से डरती हो, लेकिन मैं तो पिता सबानू, उनसे कहो, मैं और कृष्णा, राश्टी में इलेक्षन का महाल है, और सारी पार्टी एक दूसरे को ब्लेम कर रही है, आप इस बारे में कुछ कहना चाहेंगे, यह भी तक नि सब्सक्राइब कर दो, तुम्हारे हो ना, कहाम जादा है इलेक्षन है, पहले यह बताई आपका बीपी कैसा है, मेरे बीपी की बात छोड़ो, तुझे देखे बहुत दिन हो गए, हमेशा टीवी में ही दिखता है, मिलने कब आओगे, बिल्कुल आओंगा भी तुम्हारी चिंता मेरे लिए नहीं है, जानता हूँ, बच्चों को देखना है ना, बेशता हूने, तुम चिंता चोड़ो जीजू, पैसा डीसी बीजी की गाड़ी में लेके जा रहे हैं, पूरे तीन खोगे हैं, इस बार इलेक्षन में पैसा बाटेंगे नहीं, ठेकेंगे सब पर, ह है, रखता हूँ मैं, टेंशन मतलो, सुनो भाई, खरीदने की ताकत रखते हैं मेरे जीजा जैसे पॉलिटिशन, और विखने वाले पुलिस वाले जब हो, तो इलेक्षन कैसे भी जीता जा सकता है, अगर जेब में पैसा हो, तो कुछ भी कर सकते हैं, सर, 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 डिकी को लिए, सर, आपका बॉस आया है, गाड़ी रोकिए, अज मैं उसे पुलिस वालों का फर्ज याति लाओंगा, चाहे कोई भी हो सर, चेक तो करना ही पड़ेगा, ऐसे ओर्डर से हैं सर, शट अप, क्या बात है विगनेश्वर, क्या प्रॉब्लम ह कार चेक करने के लिए कह रहा हूं, तो कह रहे हैं कि छे मैने की तंखा दूँगा, ए, अरे अपने डी सीपी साहब है, साप, नमस्ते साप, ए, सर जी के लिए स्पेशल चाय बोल दो, तब तक हम अपना काम करते हैं, मुझे सुगर है, मैं चाय नहीं पी था, शुगर और श मेरे जूते के समान हो, इस एन इंसल्ट, और आइल सी यू फॉर दैट, है, सर, लगता है इसमें दारू पी रखी है, डाउन, ऐसे डाउन, पुल्ली लोड़ेट गन से अगर तेरे भेज़ों कुडाऊंगा, तो कैसा रहेगा, अपने अंडर काम करने वाले चार एसीपी मे भाग ना आता है, तो भाग, मैं समझ गया, उसका इशारा हमारी और ही है, हम उसे बोल देते हैं कि पैसा ठिक्की में है, और मुझे तो भाग ना भी नहीं आता, अरे, इसे ले जाकर अंदर डाल दे, इट्स क्लियर, बड़ा दिले रहे, अपने जीजु को बोल के इसको प्रमोशन दिलाना होगा, पैसे देखने के बाद भी छोड़ दिया हमें, उसने छोड़ दिया यही तो प्राब्लम है, एरिस्ट करता तो कम से कम जिन्दा तो रहते, DCP विजे कुमार की गाड़ी को किसी अंजान लौरी ने पीछे से आकर टकर मारिय और उसी शनुन की मौत हो गई, आगई, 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 अरे मेरी गुड़िया, और मेरी जेस्टी कू, बड़े पापा, आगई. दीदी पेंटिंग कर्णिंग कर्ण़ल आहर करेंस कर दो बहुत दिनों से नहीं कई सालों से मैंने एक बात आप से चुपाई है मैं और महालक्ष्मी कई सालों से प्यार करते हैं किसी को बताने की हिम्मत नहीं तो अपने साले को कब बताऊंगा लेकिन बताना पड़ेगा बताने से मेरी जान जाएगी नहीं बताऊंगा तो महालक्ष्मी मर जाएगी मतलब मेरी जान जाएगी जाने दो बेकार की जान महालक्ष्मी के अकाउड में डाल देते हैं चलो कृष्णा तो यहां कैसे अब वो परसो वहां तलवार फेकी थी ना अपने सर उसे वहीं छोड़ाया हूं और आप बुरा मान जाएंगे यह सुचकर मैं नहीं तलवार ले आया हूं इसका नशा उतरने तक यहीं रखो आपके बात करता हूं कई साल पहले एक गाउं में एक राजा रहता था और मेरी जैसी का अरे रे मैं भूल गई बेटा अरे यहां पर कौन है तू यहां क्या कर रहा है तो तो मेरे लिए नहीं मैं इतनाकाम कर निया है क्रिष्णा तुम्हारे इतना मौना करने के बाद भाइ को मनाने के लिए यहां तो उसके वह आतमी मुझे बांड जाता है हुए सब्सक्ना सै आज तो चुह से भी तरने लगे है क्या है तो मेरे पिछे क्या कर रहा है दोनों पकड़ी जाएंगे मुझा के पैट अब तो जीना माना सिर्फ तेरे साथ यार तोस्ति के लिए जान तक देगा यह चुह भी नहीं चोड़ते मुझे तुम मेरा कास दोस्ते तेरे लिए कुछ भी करूगा इधर आता हूं चुक जा पर में बहुत दर्द है यह चुक चुक फिर महारानी को उठाने के लिए एक जादूगर आया पड़ी मा बड़ी मा जादूगर आया है जादूगर हमारे नहीं आसकता बिटी क्रिष्णा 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 क्रे तुम अब तो सारे रास्ते बंद होगे यह अब तो सारे रास्ते बंद होगे गुक बंद हमारे इए इए गुक बंद होगे भाए ग्लैव हाए ईता अरे ये क्या हुआ कान्दा भाई, अच्छो को सभाले लेड़ा कान्दा भाई, अच्छो को सभाले लेड़ा रामराज, रामराज, राजराजी को मार दिया, सबको मार डाला, बच्छो को बचा लो, उनको मार दिया, सबको मार डाला उन्होंने, रुको, तु मज़े छोड़ दो, वहाँ पे मत चाओ, वहाँ मत चाओ, वहाँ मौत है, यहाँ बच्छो को बचाना जरूरी है, जल्दी करो, मुझे पीने का शोड़, मैंने शराब नहीं पी है, आपने कहा ना कि जब तक नहीं उतर जाती, मेरी एक मतद करोगे तुम, मैं आपके, कार में बच्चे हैं, इन्हें किसी भी तरह, एसीपी श्रीकान ती घर पे छोड़ना है, सर, सर, मैं सच में तलवार के बारे में बात करने आया हूँ, अपनी बहन से तेरी शादी करवा दूँगा, जिस महालक्षमी से तु प्यार करता है, उससे में तेरी शादी करवाऊंगा, सर, मैं भारो चोटी कल के तरफ मच जाना, सालेजी, हूँ, चलताओ, कर दो कर दोटी कल कर दो मत. वे रेमूर टू बुलेर्स सिच्टूेशन कुछ कहने सकते अब्जब्रेशन पे रखा है कि अब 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 असल में क्या हुआ था कांटा भाई श्रीकान उन्होंने मेरी आगों के सामने ही राजनात पर गोली चलाई उस विरेंद्र को बिल्कुल मत चोड़ना बच्चे कहा है कामता भाई बच्चे तो रामराज के पास है बड़े पापा और लेग पानी आ गया नहीं हमी पानी के पास आ गया है कैसे हम कार में आ गया और पानी हमारी कार के पास आ गया नेटवुक नहीं मिल रहा हो यहां वहां पर कोई है चलो उनसे दाके पूछते है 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 तुम नहीं आए मैं उठा के लाया हूं जाओ जाओ जाके लाया हूं जाओ जाके गाड़ी में बड़े आए बोलने वाले तो यहां पर उठाकर लाया है तुम सच बोल रही हूं क्या सच क्या रही हूं चाहू तो जसी से पूछ लो हमें बहुत संबल कर रहना होगा हमारे असली नाम और डीटेल्स उसे बताना नहीं है बिल्कुल ओके तरह पागल की तरह फासा हूं और उपर से सिगनल्स नहीं मिलते है तुम लोग अपना नाम और यह तीसरी बाली का पधू हूं और तुम्हारा नाम मेरा नाम लेजेंड तुम लोगों का इंतिजार कर रहा था मैं राष्टनात के घर पर हम लग किया है यह बात सिर्फ हम लोग ही जानते हैं लेकिन अब यह एरेश्ट होए गया तो यह बात यह बात हम लोगों के पुरी दुनिया भी जान जाएगी दामाज जी मेरी जायदाद और मेरी दुस्मनी सब तुम्हारी है बजावरे विरेंद्र जीकी आपको स्टेशन देखाना पड़ा यह बहुत जित करें ते इसलिए इन से मिलिया यह राजनात का छोटा भाई शहर में पुलिस डिपार्टमेंट में है सुना है बहुत अच्छा नाटा कर लेते हो यहां मत करना मुझे पसंद नहीं कम से कम मुझे पकड़ने के लिए तेरे पास एविडेंस भी नहीं होगा एविडेंस मिलने पर अरिष्ट करने का मौका मिलता है और ना मिलने पर इंकाउंटर करने का भी मौका मिलता है और मेरे काम करने का तरीका यही है क्या बात है मुझे डरा रहे हो पाच साले मेरे तेरे भाई के हातों सारे मारे गए इससे भी फुट लंबी होगी तेरे भाई के पेट में हर साले का नाम लेकर खचा खचा खच खच छे बार मारा आखरी बार आए यही फिर से बुल बुलना खचा खच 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 छे बार कि मार क्यों रहा हो क्यों मैं उने मारनी सकता क्या मारना क्या मारना क्या अटाइक वा गं से गंसे क्या कहां गंसे गोली चला यह मा की कसम मैं कुछ नहीं जानता मेरे ससूर ने कहा था कि राजनात को मारने के बाद ही तिरी स्वागरात होगी शादी के बाद बिना स्वागरात के कैसे सो सकता हूं आप ही बताये ना निंग नहीं आती न उस डिप्रेशन में जवानी की कहानी फिल्म देखने मूँ छुप में माला पहनाई और ऐसे ही जय जय कार करते रहे ससूर ने सुहागरात का महुर्द भी निकाल दिया इसलिए राजनाफ पर अटेक मैं नहीं किया तुम्हारा ये साइड सस्पेक्ट होगा लेकिन मैं आखे लार करूगा तो ऐसा ही हंगामा होगा जद बचालो एक मारूगा तो ढूड़ने के लिए अट्डिया भी नहीं मिलेगी तुम आपने आपको समस्ते क्या हो मुझे छोड़ दो आपको दवाई वाफ करता हूँ जोड़ू का नहीं क्यों भाईया राजनाथ को मारने के पैनिक इनके साथ कर रहो हो का तो ऐसा संजा क्या मैं खास काम पे लग तुम वेट करो मैंने बारा बोलके बिल्डब दे दिया उनको तुम मैनेज करो मेरा उस अटाक से कोई संबन रही अगर पता चला तो मेरे सुर्ण प्रकाश मैं तुमारा इंतजार कर रहा था सर प्रिंसिक रिपोर्ट उन्होंने हैंड गॉन्स यूज किया है कि साइलेंसर अगर विरेंदर ने अटैक नहीं किया है तो फिर किस ने किया कौन है वो कौन है वो कौन है वो कौन है वो बचा लोग मिला का नहीं उसी काम पे लगे है वो सर राम राज का पता चल गिया है उन्होंने चोटिकल सिंगनल पार किया है हाग गया वो हाँ मिस्टर गॉड़ा नमस्ते शिरिकांद बोल रहा हाँ उस चोटिकल रूट पर मोबाईल सिंगनल्स का पता लगवाना है प्लीज हेई इधर देखो राजनात को मार नहीं बाया वो विरेंद्रना आप तुम्हें भीजा है क्या यह राजनात कौन है और विरेंदर कौन है हमें सिर्फ बच्चों से मतलब है क्या हो रहा है यहां क्या हुआ है डेविड भाई को ऐसे पी सरकांट ने आरेस्ट कर लिया है आई कांट बिलीब दिस वो अब कैसे निखते हैं यह तू भी नहीं जानता है वो कैसे आरेस्ट करेंगे कोई बताया तो हम कैसे बिलीब कर लेते डेट भाई ने हमको कॉल किया था है सत्या है कहीं भी इसके बारे में कोई न्यूज नहीं आई यह सब का कहना है और मुंबई भू पहुंच गया किया आप सब को यह पता है क्या वह को बी मुंबई में और करने के बाद है अभी तो बच्चों को किडनाप करने के लिए किसी mothers police को सब्सक्राइबर करने के लिए बच्चों करना रास्ता है दूसरा आप्शन नहीं है क्या अभी वो जिंदा है भी कि नहीं जानने का भी यही एक्ठा आप्शन है अब तो समझ गए न हम कौन है बच्चों को बचाने के लिए कोई हीरो नहीं है यहाँ बिलकुल है भगवान है वरना मेरे साले साथ खुद आकर अपनी बहन के साथ मेरी शादी करवाने की बात नहीं करते है एसे कैसे बोल दिया कहीं रास्ते में मेरे लिए कुछ प्लान तो नहीं किया है ना बच्चे तो तुम्हें मिलेंगे नहीं वैसे राजनात को किस ने मारा है बताव मुझे राजनात मतलब वही बुट्टा ना उस पर तो मैंने इंगोली चलाई थी हेलो रामराजी साले साब मैं कृष्णा कुछ नहीं बस और 200 किलिमेटर जाने के बाद मुंबई आए जाएगा बच्चों को छोड़के आ जाओंगा तो शादी करवात होगी ना या कहीं बीच में कुछ प्लाइन बना के मेरी सेटिंग करवाने की सोच रहे हो ऐसा कुछ नहीं है ना बस अब तेरी शादी बाकी है चल बिटा कृष्णा सब खताम तेरी लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी अब सिर्फ हम दोनों ही होंगे एक खिलाडी के रूप में मैं चाहूंगा कि हर भारतिय स्वस्त और चुस्त रहे तंबाकु स्वास्त्य और तंदुरुस्ती को नुकसान पहुचाता है सभी तंबाकु पदार खतरनाक और घातक है अगर आप स्वस्त और तंदुरुस्त रहना चाहते हैं तो तंबाकु से दूर रहे मैं रहता हूँ, आपको भी रहना चाहिए आईए, तंबाकू के सामने दीवार बन कर खड़े हो खैनी, गुटका, तंबाकू, पान, पान, मसाला हमारे देश की बहुत बड़ी समस्या है इनका सेवन मू के कैंसर का प्रमुक कारण है इस मरीज को जीब का कैंसर है और हमें इसका ध्वनी यंत्र निकालना पड़ा अब सब भगवान के उपर है रेखा की जीब और निचला जबड़ा हमें निकालना पड़ा गहातों का दो छूड़ी बेज दिया तंबाकू परिवारों को उजार देता है प्रशांती बच्चों को कुछ नहीं होगा यू डूंट वरी आम वरीड वाय शुड़ा नोट वरी बच्चे कहा है कुछ पता नहीं क्या कर रहे हैं यह भी मालूम नहीं कम से कम फोन तो कर लेते अगर पहले से समझतारी से काम लिया होता तो महालक्षमी अज मेरी होती है लक्षमी मतलब मनी महालक्षमी मतलब बिग मनी यह बच्ची इस पागल डॉल को हमेशे अपने साथ ही रखेगी तुम पागल हो यह गुरिया नहीं है जसी है मेरी फ्रेंड वो एसीपी साला भाई को पकड़के मीडिया और गवर्मेंट को बताए बगैर डिपार्टमेंट में भी किसी को पता नहीं है कहां चुपाया है बस एक छोटा सा क्लू मिल जाए सिटी को पूरा अबर बात कर दूँगा और भाई को दुबाई ले जाओंगा कार चुपायो उसे जल्दी चलाओ घाड़ी फ्लाइट का टाइम हो गया सेर यह फ्लाइट टैक्सी है शट आप होई इसे अंदर डाल दो पस्टाइम इन जेल फिलिंग बैड है उठ गया क्या तेरे उठने का वेट कर रहा था किस लिए सेल्फी लेने के लिए और नहीं तो क्या मेरी गाड़ी से एक्सिडेंट करके मुझे अंदर करवा दिया अरे पहली बार पुली स्टोशन में आया हूं बीबी सुबह से फोन कर रही है ता पर फिर से आगया क्या आजब आप दूँए अगरा फोन क्यों तोड़ दिया तेस्टे सा कुछ किया क्या तुम्हीं से पूछ रहा हूं नहीं सर दो बार खाना दिया सर बिल्कुल टेस्ट नहीं था जीरो लाइक सर आखिर क्या हो रहा है यहां और कैस्ट रहा अब पुली स्टेशन से बाहर को चार सो एनेजडी कमांडोज माक्रोफोन या सवा जाए जाए जारूप भी क्या हमारी प्लिशनल को टक्रमारी इसने मुझे किसी की परवा नहीं और इंको पकड़ा हमारे एसीपी श्रिकान जी ने कौन हो तुम एभी आई सीवी आई इंट्रपॉल हुआ है यह बिचारा लगता है गलत काम करके पहली बारी से पुलिस ले पकड़ा है सर कबसे इसी तरह पागलों जैसी बाते कर रहा है सर वह टैक्सी किसकी है मेरी है सर लेकिन चला यह रहा था तरहा नाम क्या है अब्दुलजीम अल्हकीम मुहम्मद बिन सेयद अजीज डेविट इब्राहिम मैंने तेरा नाम पूछा है तेरे जानने वालों का नहीं देविट भाई भाई किसका बे मैं कोई तरह चमचा हूँ क्या तुम्हें हमारे डेपार्टमेंट वालों ने एक्सिडेंट केस में रेस्ट किया है एक्सिडेंट केस में जोप्चार पड़ा रहेगा तो तीन दिन में भेज़ दूँगा इसका मत इसे यह नहीं पता कि मैं डेविड भाई हो हे सत्या इसी पिश्रिकार ने मुझे एरेस्ट किया है कल सुबे से पहले मुझे बाहर निकालना होगा अगर बाहर निकलने के बाद उन्होंने कुई हंगामा किया तुम्हें पकड़ा जांगा है मुझे अर्जिन टेक फोन करना है तेरा फोन कहा है तुम मेरे तोड़ दिया अघुड़ जम्हें धाभना कहा तुम कहा है तुम दूसरी कार में बतलब बच्चा लोग नहीं मिला नहीं भैया बच्चा लोग को लिए भी ना तुम बापस मता ना तो तोब मॉझ डालूंगा सत्या बच्चे कहा है लेजेंड वह अंदर टॉलेट है जा किया जौ यहां को है कि नहीं यहां पर हो अभी आया ता बारा चल भर दें फुल टैंक तू क्यों अंधर जा रहता है बार कर सकता है ना चाहे तो तुम कर लो मुझे आदव नहीं है हमें किसी भी तरह से बच निकलना है क्यों से गाड़ी आपकी है ना अपना नहीं है उठा के लाया हूं अके लाओं का तो बहुर होगा ना इसलिए बच्चों को किड्नाइप करके लाया हूं तुछे कोई प्रोब्लम है क्या पेट्रोल डाल तुम क्या लिख रहे हो हमारी प हर्शा गाना कितना अच्छा गाता है जानती है तुम क्या हुआ कट कर दिये गया मैं फिर से करूंगा चारजार दोसो सर्च यह ऐख यह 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 है जलो चलो गाडी में बेठो चलो जलो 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 पैसो के लिए कुछ भी कर दोगे क्या अरे नहीं है तो क्या करूँ तो कितना चाहिए बोलो उसने कितना पता है था चार अजार दोसोर रुपए यह पैसे ले लो अब कार को पीछे घुमाओ अब तुम किस तरफ जा रहे हो गाड़ी पीछे लोना इतने भी पैसे देदो गाड़ी पीछे नहीं जाएगे अब तो यह आगे जाएगे पड़े पापा कंता भाई बच्चों का खेया लगता अब डॉक्टर शिस्टर बच्चे कहां है घर पर आए मुझे उन्हें देखना है कि बच्चे कि देखना है स्क्राइब मीडिया को इन्फॉर्म करने के अलावा कोई और रास्ता नहीं है सर वेट मत दो मेडिया को इन्वाल्व मत करो रामराज के गाड़ी बैंगलूरू की तरफ कही थी और पच्चे मुंबई रूट पर किसने क्या है क्यों क्या है कोई जानकारी नहीं अब तक हमें कोई थ्रेट लेकिन जिन्दा नहीं मिलेंगे तुम्हे काम करो सारे पुलिस ट्रेशन में फोटो भेज़ दो क्विक तुम्हेरे साथ हाल अब उचाहा रहे हम भी भाग जाते हैं उत्र उत्र जल्दी करो हां उत्र चलो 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 इसतार हां रुखना में भागते रो भागते रो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अपर्पार्परेट त्रिलोग परसाद का देहान दो गया थे पुलीस बंदबस चाहिए सब्सक्राइब तरिलोग प्रसाद गुजर गए हैं वहां कर बंदबस देखो मिस्यू त्रिलोग प्रसाद फिलिंग सो सेट साथ लाइक बारक कमेंड्स मिसिंग पेस्बुक सो बैडली सेर सेर एक दो हजार लेके छोड़ दो ना सेर पागल टेक्सी वाले टेन लेक्स देता ह है अभी तक नहीं जगा नीन में ही बोलता जा रहा है सेर पांच हजार लेकर छोड़ दीजिए ना सेर वो दस लाग देने को तहियार है सर यह यह इदर ऐसा है कौन है रे मेरा बच्छा लोग को घरेश पूजा करने का पर्मिशन नहीं कौन बोला रहे है एई चैर उपर कर सर ने पर्मिशन का मांगिये बाव रेलवेग ट्रैक के बीच में सर तभी मना कर दिया हमने तुपारी हूं मैं यह कान पर दूंगा तो पता चलेगा कान पर क्या दोगे सर यह साउंड तो कमाल का था सर तुमने इस उपारी को मारा अब भी माइक फोन करेगा ना अर्य मत मा डेविट भाई यानि कि वो वो को पीछे क्यों गूंगया औरकेस्ट्र है शकल दिख्या यह कौन है बेकार का अदमी मैं तो डेविट भाई दुबाई वाले के बारें बोल रहे ला है मतलब यह मेरे लिए काम करता है लेकिन मुझे पहचानता नहीं है तो सच में मेरे अधिया रहा हूं कि तु डेविट भाई के लिए ही काम करता है ना तो मेरा एक चोटा से काम कर दे उनके लिए क्या काम करना वो तो हमारा अच्छा दोस्त है मेरी बेटी के शादी के दावत में सिगरेट लिया तो वह मेरा चेहरा तक नहीं जानता है वह और कहता है कि मैं बेटी के शादे में गया हूं वह भी सिकरेट ली अरे तेवार के लिए भाई को डिस्टब करने का दस जार रुपे देता हूं पर तो मैं तुम वह नए सीरियल में रेप आला सीन तुमें ने किया था ना क्या बोले आप गरवाली का साथ तो निभा नहीं पाता तो रेप क अजये क्या यह बच्चे हां इथे क्या है चलो खाना खाते हैं हमें बिल्कुल भूग नहीं है आइम हंग्री हाथ हो लेते हैं चलो कि मुझे नाम से कोई लेना देना नहीं यह में दिए जल्जा कि अधियर इस अधियर में गुडिया से खिलते हो यही तो सही उमर है खेलने के लिए तू पागल हो गया इंजन मतलो चलो चलो जल्दी चलो कार में पर आ गया चलो जल्दी खुल जाएंगे चलो बैठो बैठो गाड़ी निकालो यह क्यों पीछा करते हैं है काड़ी रोग गुड़िया के लिए इतनी चाहिए रोग गुड़िया नहीं है मेरी जस्ती है रोग अरे यह पागले कि इसी डॉक्टर के पास दिखाओ पकड़ो उसे रहे चलो उनको एक गुड़िया ही चाहिए ना ठीक है इसी क्यों पर की बैड़ को है अरे का आंके बास गया मालक्ष्मी का फूंड पूंड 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 मैं अरे क्यों ही हुआ एम पूंड पूंड फूंड weekend वह रांकिल आंकिल अगुल उससे क्यों प्रप बाग्ण यह हे तो यह को हमारा पीछा कर रहा है वो हुद्ध कि अब हार है हुद है हाँ फोलेट प्रूफ हुई अए अए? ह मारगव खुछ यह खुछ खुछ घट खुछ मारगव टुछ खुछ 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 गुछ यह अपकुर्ण ए यह मालीको! जलो अंदर लेजिन हाँ बोलो जस्ट मिस्स हो गए नहीं तो अरो सुनो दुबार से बोलो जस्ट मिस्स हो गए नहीं तो बच्चों को उठा के ले आता एई दिमाग खराब हो गया क्या बच्चे कैसे मिस्स हो गए उन बच्चों को पकड़ो और उन्हें यहां भेजो तू मत आना दिखाए देगा तो तुझे मार डालूंगा वो बच्चे हमारे ले कितने कीमती हैं हे सत्या उससे काम नहीं होगा तू जा करिश्णा यह सब क्या है तू वह हीरो नहीं है तू उस हीरो का फैन है ज्यादा और रेक्टिंग करेंगा तो अगले महिने की पहली तारीक नहीं देखेंगा लेजेंड यहां पास में कोई हॉस्पिटल है इतनी बड़ी चोट कहां आई है हॉस्पिटल किस लिए तुम्हे नहीं जसी कर राइट हैंड में चूट लगी है बेंड़िश करवानी है दुनिया में कितनी गुडियां है लेकिन मुझे जसी मिलने थी क्या अरे जसी को कुछ नहीं हुआ हॉस्पिटल नहीं डूड़ने के चलो शर्वी से यहां से निकलना है चलो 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 अब रूकित अच्छी कहानी इसे बहुत बोर लग रहा है है कोई अच्छी सी कहानी इस नहीं का सको शरीति बदल गई है तेरी शुती तो कभी की बदल गई आप देखो इरको तुझ को इतना दिया। शाधी तिन्वे क्यों रोकी। सीता जैसी प्यारी सी लडकी। आई रावं जैसा है क्यूं। इसलिए तो प्यार हमारा कोई भी ना जाना प्रभू। तौक नोणो, तॉच नोणो, रिम नोणो, दूयट नोणो। क्यों ब्रम्मा मेरे ब्रम्मा करदें अंगामा ओरे ब्रम्मा ओ प्रभू कितना तेंजर लव है ये इश्क प्यार तो दिया मगर रिस्क भी उतना दिया लाइफ रोड पे आ गई है मेरी शादी का सपना तो दिखाया धूंडता हूँ अपनी में दिलहन कोई तो कर रिश्मा दिखा मिलती नहीं है अड्रेस नहीं है क्या करूँ मेरी जाहरूधी महालक्षी महालक्षी एक ब्रम्मा मिल गई जाननों कर दिया गामा दीदी उसी नहीं कितना किया था अज मेरी सुहाग रात है रात है आज मेरी आजा आजा बच्चों की जानकारी मिल गई है तुम्हें जाकर मारना है इस बुढ़्डे को और को काम नहीं है क्या और जो ही तो अट्या था मेने इस मेहने के लिए काफी ये कोई ब्याज है क्या जो हर महीने भरना है दुश्मनी है पिता जी यह आ गए राजनात को मार के आया था, वो अभी मरा नहीं, उसके जान वो बच्चे है, आज अच्छा मौका मिला है, जाओ और जाकर उसे मार दो, कल जाके मारता हो, वो क्या-क्या सुहागरत है ना, नहीं होगी क्या, सुहागरत के लिए कोई अच्छा महूरत फिर से मिल जाएगा, ले दामाजी मैं कल दाके मारू ना अंतर राष्ट्रिय चोरियां फिर से शुरू हो गई है शहर में एक सोने की दुकान से एक करोड का सोना चोरी हो गया है चोरों की शकल सूरत अब तक पहचान में नहीं है अंतर राष्ट्रिय चोरों से मैं कोई संबन नहीं है सार मैं शादी शुदा हूं मुझे छोड़ दीजिए नहीं हो तो भी तेरी शकल पिक पॉकेट जैसी है तो अंतर राष्ट्रिय चोर हर्स कोई नहीं मानेगा कि दून रही है वो वह डेविड भाई इंडिया आया हुआ है लेकिन कुछ लोगों का कहना है कि वह इंडिया में नहीं है कि लेकिन देविड इंडिया में है मिली सोचने की बात यहां कि ब्ले आने का मकस्त क्या सथ Wen Girls लिख लगशी कि अब देखना है कि अब देखना है कि अब देखना है मैंने तो टेंशन सुचा था प्लीज फोन कर दें दीजिए अब जितना कहेंगा उतना देने को त्यार हो प्लीज सर आजा पबलिक बूट समझा है क्या जब चाय उठा के कॉल कर लो बैठो ऐसी बात में है सर लेकिन मुझे एक फोन करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है सर प्लीज सर एक फोन कर लो सर सुना एक गेम खेलते हैं थोड़ी देर के लिए तुम्हें देविट भाई बनके मुझे कंविंस करना होगा तब मैं तुम्हें फोन करने का चांस दूँगा ओके सर दुबई से इंडिया में तुम आये कैसे दुबई से नहीं तो मैं तो सिंगापूर से आया हूं मैं बात से चलते हुए बाहर आया वहां से मैंने इसकी टेक्सी दी और वहां से बाहर आ रहा था कि एक्सिरेंट के बाद आपने पकड़ दिया आप कन्विंस होगे ने सर फोन से रियक्शन थोड़ा जल्दी हो गया तू पूरे इंडिया में दूला बनके घुमेंगा तो हम तुझ अब आई ही गड़ हो क्यों है हो बॉम डालने के लिए अज़किनी सर बस दरगा देखने गया था असकिम इससे पूछ के देख लिए तो सही कह रहा है क्या कह रहे हो दरगा बिल्कुल सर ऑसकर मिलने के बाद रहमान शादी के बाद अश्वर्या रह गए तिन वही दरगा वह बहुत फेमस है सर तो तू किस लिए आया है मैं मदर्स लास्ट भी शर मेरी मा की आखरी इच्छा थी डॉन लोगों का भी मदर सेंटिमेंट्स होता है क्यों नहीं हो सकते हैं सर मैं भी तो अपनी मा का एक लोता बेटा हूं तेरे इस औरकेस्ट्र में इमोशनल लाइन म वह बस एक फोन कर लोगों सर यह सब तो ठीक है लेकिन डेविट भाई का दरगा के लिए आना कनविंसिंग नहीं लग रहा है वह अब तो तूमारी समझ में आगया नहीं यहां के लोग सच्चाई की कद्र नहीं करते हैं अब दिल को थाम ज़िक है मैं लॉंग पे जा रहा किया तो डर्ना किया पर वो बचनी कि इस हमले के पहले दोशी है अब पूराय और उनका साथ दिया उनी के दामाद विरेंदर ने पूलिस वालों ने वहां जाकर पूछ ताजकी पर सबूत ना मिलने के कारण पुलिस विरेंदर को अरेस्ट नहीं कर पाई है लेकिन विरेंद इबुपेंदर जी का है इबुपेंदर कौन है यहां का डेविड भाई तो यहीं पर रूख कहा है कि तू आएगा तो तेरे पर डाउट होगा कौन हो तुम लोग इस गाव के तो लगते नहीं हो किसकी तरफ से आए हो अरे यार दिखता नहीं है शहर के लोग है लड़के कि तरफ से होंगे सत्या क्या हुआ पच्छा सा मिल गया है कहा लोकेशन सेट कर रहा हूं आप देख क्या आजा यानि भाईया और चाचु को या और चाचु अब ठीक है सच बोल रहे हो ना अरे सच बोल रहा हूं हो सही सरामत है तुझे नहीं मुझे कर रहा है जल्दी से अब वो फिरेंदर यहां आएगा तो क्या होगा लेकिन वो यहां किसलिए आएगा नहीं आएगा नहीं आएगा अब यह पुलिस वाले सिविल में है अब देखो यही हो बच्चा लोग आप सामाई निकाल के लिप्ट करना होगा यसी हम्या चुक जाते हैं पपराठ अंकल आपके दोस्ट शहर से आये हैं आपको पता है मेरे फ्रेंड्स मैं हैँ कोन हो सब्सक्राइब कि अब घाव हो अब घुर को और जो कि अब क्या परिशादी है कौन वही विरेंदर उसे अब पता चल जाएगा कि हम यहां पर है जब तक हम यहां है हमें कोई डर नहीं है भुपेंद्र अंकल है ना चलो उने बताते हैं सुनो भाई सब शेहर से आये हुए दूले के फ्रेंड आप हो गया है दूले के फ्रेंड हु दूल रहे थे तुमने उनने देखा किया है हुआ हमारा परिवार का बच्च लोग यह पर खेल रहा था तुमने उनको देखा है का है हम बच्चे बच्चे नो डोने हाँ ठीक है ठीक है देखता हूँ हाँ ठीक है ठीक है कौन हो तुम लोग लड़के वालों की तरफ से अरे यह तो उसका फोन है तरह पॉन है तरह पॉन है वह आया क्या कौन आमसे जो टकर आया था वही वही एक मिनिट हां वह आया क्या कौन हम दोनों को जौन टकर मारा था हूँ नहीं आया नहीं अज़ लेगा तो बताना ठीक है यह यह बच्चे कहां गया है अरे यह इज़न लेजन मुझे कहीं चुपा दो ना क्यों चुपना चाहता है चल यह यह चुपना जा किसके लिए मेरे लिए तु भार मता मैं खेलूंगा क्यों चुपे हो क्यों भाग रहे हो मामला क्यों भागा मैं जाधा बोलेगा तो यह बाद आलूंगा यह उससे पूछो कौन है यह यह क्या आप नहीं जानते से मुझे नहीं मालूम कौन है तो मैं कौन हूँ यह क्याने का मैं भुपेंदर की तरप से आया हूँ भुपेंदर मैं हूँ भाग राद मेरे नहीं होगे बदकिस्मती है यह नहीं है यह तो यहां पर है अरे वह बाली काखा नहीं यह गाउं के लड़कियों को परिशान कर रहे थे इसलिए आपके बास लिगा है अलो अलो शेहर से आई हुए मेरे दोस्ता आप हो गया तुम्हारा नहीं दुले का फ्रेंड हुआ है अरे अब बच्चा सबको छोड़ते हैं पहलें से निकलनी की सोचते हैं वो दुला मैं हू मैं हूँ बाई अंकेल हां तिधा बच्चा अलो का हमरे हवाले कर दो नहीं तो हम उपेंदर के होने वाले धमादपन निशाना लगाते हो है दर्वाद से बंद कर दो अगर उनके हाथ लग जाते तो हमारी क्या हालोत हो जाती है वहां पर तो वो हमारा कुछ नहीं बिगाड सकते थे कि अरे ये इनुवा अपने एरिया की काड़ी है अपने चाहरा काम पूरा करक्या तो एमफ़्ार व कि रहों कि में तुम्हारे साथ ही रहों किया होगा हम ज्यादा से ज्यादा मर ही जाएंगे ना यह नहीं मानेगी मेरा बाप भी इसी तरह से मरा था कोई लड़का कुवे में गिरा था तो उसों बचा ने वह भी कूद गिया था वह बच्चा बच गया लेकिन मेरा बाप मर गया और मेरा क्या हुआ कि अब तक वेट करू किसी और को ढूंड लूँगा चलेंगा कि अरे उनके लिए इनके लिए क्या जीना कभी-कभी खुद के लिए भी जीना चाहिए मत काटो ने रुको किष्णा चांद मी तो चांद मैं छोड के न जा प्रिया तिरची नजरों से तिर मार के ना सता जान तीरी प्यार तु मेरा साथ न छोड़ वे तैरा तेरी ची टूपी वाले साथ न छोड़ मेरा रूत के न जा डियल वास मेरे अटियल दूर मुझ से रहना पाओगी तू है मेरी मैं हूँ तेरा अब दूर तूम जाओ मेरी जान मन तु मुझे से दूर रजा, दूर रजा, दूर रजा, तु बार बार यू देखते नजा तु मुझे छोड़के, छोड़के, छोड़के नजा, तु मुझे बूलके, बूलके, बूलके नजा प्यार की परी है तू, प्रेम की कली है तू, पास आके प्यार देखे मेरी बंजाओ प्यार की परी हु मैं, प्रेम की कली हु मैं, दूर जाओ पास ना आओ जाओ ना पिया तेरे दिन रह न पाओ जार तुझ से करूँ छोड़ के न जाओ फिया तु है सिर्थी में नाओ पास तेरी तु अब जाओ तु मुझ से दूर न जा दूर न जा दूर न जा तु बार बार यूँ देख के न जा मुझे छोड़के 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 न जब तू मुझे भूलके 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 न जा बच्चे खड़े यहां देखते नहीं हमें आगे की जिन्दगी हम ही पैकरी मासूम है हम पप्री दो हमें यार में न डूगो यूं बूलका हमें प्यारी बच्ची है हम छोड़े न तुम हे हम संग संच लेंगी साथ हम फ्ल्रड रच़्िकार तु वंप रोप दू तुम हमें तु मुझे दूर रजा, दूर रजा, दूर रजा, तु बार बार यू देखते नजा तु मुझे छोड़के, छोड़के, छोड़के नजा, तु मुझे भूलके, भूलके, भूलके नजा अरे बापने क्या यह सच मुछ में डेवीड भाई है अरी अप्दूल अची महलाकी ममम्मद भीं सायद अजी डेवी डिवरीम पर तला लगा यह थी देख्थे कंपूटर शी का क्या क्या करें जए जवा वरगा प्रश्न प्रेक केबाद एक पोन के लिए इतना टेंशन ले रहे हो तो रीजन बड़ा मस्बूत होगा बिल्कुल सर आखिर तुम हो कौन पोन करके करना क्या चाहते हो कुछ नहीं सर मैं बिल्कुल सेफ हूं इस बीच आप लोग कोई उल्टा सिधा कदम मत उठा लेना फोन करके ही बता रहा है उल्टा सीधा कदम क्या बाहर तेरे फैन्स है क्या तुझे नहीं छोड़ेंगे तो धर्ना करेंगे क्या बॉम से पूरा सिटी ब्लास्त करेंगे क्या तु सचके डेविड भाई की औरकेस्ट्रा क्यों दे रहा है तेरा मासूम चहरा देखके और इंसानियत के नाते तुझे यह तो हमारा नहीं है किसी दूसरी पार्डी का है हलो हलो सत्या स्पीकर पीकर अनकर आकिया सत्या मैं यह एक एक्सिदेंट केस में अरेश्ट होगया मैं बहुत बड़ा डिसीजन लेलने वाला है तु क्या बग्वास कर रहा है मैं उन्से कह रहा था कि घवराया मत आप लो पागल कौन सत्या कआ का सत्या क्या बोल रहा है क्या तुने पी रखिया क्या कम से कम सत्या के यह तो बता दो कि जब तक मैं बाहर आऊ कोई उल्टा-सिदा कड़ा मत उठाना यह बात उस तक तरुर पहुंचा देना आप तु बाहर रहे तो भी क्या है और अंदर रहे तो इतना पसंद आया तेरा क्यरक्टर एक्टिंग करने को बोला तो तो उसमें उतर गया जैसे कि तुई डेविड भाई हो एए वहां फ्लास्क में चाय रखी है थोड़ी तू भी ले ले आजा बताएं वो कौन है डेविड भाई है तो तू कंफर्म कर रहा है अब बच्चन ने कंफर्म किया ए उसे डेविड भाई बनाया मैंने अम अमिता बच्चन को क्यों क्रेडेट देते हो अब मेरी तो एकी बात समझ में आ रही है यह वहीं डेविड भाई है यही कि तुम दोना यहां पकड़ रहा है यहां डाड़ी से बात करोगी चलो कि अब बॉच्छ का है यहां सुभ ठीक है रत्नागिरी फोरेस्ट पार कर चुक है गुड पूरी टीम में कितने लोग हैं लोकल पुलीस को मिला के पूरे आट लोग है सर सबको कॉन्फरेंस में लो सेर वी हर रेटी अच्छा तुम लोग बच्चों को देख रहे हो ना दो बच्चे दिख रहे हैं सर तीसरा नो सर तीसरा वच्चा फोन वाले के साथ में है तार्गेट मेरे बिलकुल सामने है आपका हो तो प्रिगर दबादू एक मिनिट एक मिनिट नहीं जल्द आजिक करो सर बाहर कुछ तो कडबड़ है हमारे पास भी गान है बास यह जगन सर एक बार हां काई साइड सोड़ा दूगा उसको उठने का भी मुकानी मिलेगा इस ट्रस्ट मिसर सर वह कहीं कॉल कर रहा है कि मुझे लगता है वह आप ही को कॉल कर रहा है एक बार हां का यह उड़ा देता हूं हलो है एलो सर उड़ा दू आपकी बात करना चाहिए सर दूर रहा हूं है कि मैं बच्चों को सॉपने आयों तो मार देंगे लिए प्लीज लिसेन टू मी वह सब हमारे आत्मी है पुलिस सर हम भी आपकी आत्मी यह सर बच्चों कोने सॉंप तो कि अखिए कोंगे है मैं एपकते तो मालक्षमी उनके बच्चे किसका फोन है हलो बच्चे मिल गए है प्रतनगेरी फॉरेस्टोट पे आप पांच क्रोड़ा रेंज किजिए बच्चों को जहां कहोगे वहां पहुंचा दूगा बाली का बाए बोले बिना चेली जाओगी क्या मालक्षमी बच्चों को गाड़ी में बिठाओ वाया आँ चलो चलो में अंदर जाओ जाओ क्रिष्णा बाली का तुम चलो जल्दी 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 जाओ जाओ क्रिष्णा जब आँ अजाए बच्चों को देखे भाग या सर बेवाज़ा आपने रोक लिया हमें उसकी बातों का और यहां जो कुछ हो रहा हुसका कोई संबन नहीं है सम्धिंग is wrong हलो सर बच्चे मेरे पास ही है सर उनके चंगुल से निकले में आपने बहुत मैहनद किये लिए तुमने क्या बोला था और कर क्या रहे हो आपकी आप्मियों ने किसी के साथ सेटिंक की है सर बच्चों की पांच करोड में डील करें हैं सर थैंक्यू क्रिश्णा, मैं तो तुम्हें जानता भी नहीं, लेकिन आज तुम मेरे लिए भगवान का रूप लेकर आयो, सुरी सर, बसे एक बार मुझे माफ कर दीजी, मेरे पिताजी एक इसके बाल देखो, हीरो थे, स्यादा से स्यादा मर चाहेंगे, मैंने कहा था ना, मैंने कहा था था ना, दिदी, क्या हो आपको दिदी, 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 अलक्ष्मे, पंबय की तरफ, अरे चल्दी चलाव तुम्, डॉक्टर, बताता हूं सर, बताता हूं, जब मैं पेट्रोल पंपे इन्विस्टिकीशन कर रहा था, तो मुझे एक नए नमबर से कॉल आया, अलो, तुमको पांच करोड हम भेजा था, हम कौन ही जानने का जुरत नहीं है, बच्चा लोग कहा हमको बता दो, और 10 करोड रूबया तुम कुछ नहीं हो है ना सर, लड़िकी को कुछ नहीं हो है, थोड़ा ब्रट चला गया है, थोड़ा से रेस्ट कर लेगी तो ठीक हो जाएगी, वैसे तुम्हार साथ जो बच्चे हैते कहां गये, वैसे इस एरे में शेर बहुत घुंगते है, सीधे चलो, चुटो, चुटके, गाड़ी रोको, बालीका, डॉक्टर, इन बच्चों को तुमने कहीं देखा है क्या, लेजीन, कहां गये थे, बिना बताए, सत्या, उस डॉक्टर ने पुलीस को फोन किया है, तब ही लोकेशन बदल दिया मैंने, उसकी गल्फरेंट को मैं ले जा रहा हूँ, ए, कौन हो तुम, मालुश मिल तेरे पास कैसे आ गई, ओ, फोन, तेरे पास है, सत्या को मार डाला क्या, वाटेवर, वू कैर्स, मैं तुम्हें पहले कह चुका हूँ, अगर यह लड़की तुम्हें जिन्दा चाहिए, तो बच्चों को पहाड के ऊपर जो चर्च है, वहां लेके आओ, सर, सर, महालक्ष मी को कुछ मत कीजिए, ओ, शिट, शीज ब्लीड़िंग, सर, कुछ मत कीजिए, सर, वान मिनेट, हम दोनों शादी करने की सोच रहे हैं, आपकी करिपा होगी, हमारी जिंदेगा, वान मिनेट, ओ, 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 की सर, अब बोलो, सर, महालक्ष मी का इस मामले से कोई संबन रही है, वो तो पागल है, उस पिचारी को छोड़ दीजिए, कुछ का मतलब, मैं क्या समझू, मैं तो इसे मारने की सुच रहा हूँ, मार दालूंगा, आरक्ष मी को कुछ भी हो तो, मार दालूंगा, तेरी आवाज सुनते ही उसने आखे खोली है, बेरी स्ट्रॉंग बांडिंग, कोई हल नहीं निकल रहा है यार, चलो इसे मार डालता हूँ, उसके बाद बाद करेंगे, नहीं उससे कुछ नहीं नहीं दोंगे, मैं भी नहीं दोंगा, अब तुमसे मुझे कोई काम नहीं, सार, महालक्ष में किड़नेप सर, किड़नेप, बच्चो को ना दिया तो, किस ने किया, और कहा हो तुम, पता नहीं सर, यहां भी है, हे जगन, सर, कॉलटरेस करो, ओके सर, क्या चाहिए उना है. सर, मैंने बदा नहीं सर, उसे बच्ची चाहिए, और मुझे महा लक्ष में चाहिए। सर प्लीज सर आप कुछ भी कीजी लेकिन महालक्षमी को बचा लीजी सुनो महालक्षमी को बचाने के जिम्हेदारी मेरी है पहले तुम कहा हो कुछ तो क्लूदो गलती से भी बच्चों को उसके हाथ में बत देना मेरी बात मानो तुम यह गलती मत करना महालक्षमी को जिन्द सझेह के उसके बाद महा लक्ष्में जिन्दा वापस आगी तो मैं आपको आगी थैंक्स बोलूँगा लेकिन से Мих क्या भरूसौा है कि माह लक्ष्में जिन्दा हबरत अपर नहीं सर, नहीं सर, नहीं, महालक्षमी के जिन्ता वापस आने तक बच्चे मेरे पास ही रहेंगे, ये क्या है, मुझे धमकी दे रहे हो, मुझसे सौधा कर रहे हो तुम, अरे मार डालूगा, ये क्या सर, अभी तो आप बहाग्वान कह रहे थे, और अब मारने की बात कर रहे जगन ट्राइन नॉट टू किल इम हो सके तो उसे मारे बिना बच्चों को छुड़ाने की कोशिश करना आप नहीं आएंगे सर बच्चों के सामने दोशी बनना मुझे पसंद नहीं है जगन अब जाओ सॉरी सर फोन पर थोड़ा गुस्से में सर सर बच्चे यहां पर सेफ है सर मालक्षमी सेफ मालक्षमी मा लाइए और बच्चों को ले जाए सर आओ बालें अब बच्चे यहां था यह क्यों सर यह क्या है सर लेजेंड बच्चे को मत लेजाए सर उनके बगर में महालक्ष्मी को बचा नहीं बाऊंगा सर चुड़िए सर चुड़िए सर दीदी उनसे कहो ना लेजेंड को ना मारे लेजेंड को बेवचा अपने सिंदे की बरबाद कर ली मैंने कि पेचारी महालक्ष्मी मुझे चुड़ कि उसका कोई नहीं है जैसे जस्सी को गल लगाते तब मैं डर गई थी ना वैसे गल मुझे लगा तो मेरे पापा डर जाएंगे हाँ लेजेन लेजेन! बुद रिप एप चलो चल्दी दोट्ट शूट जयकान चुटू चल्दी कि चल्दाँ मों जयकान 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 जयकाए जर एखंपर आजगे रहां रहां पेला आखरेश हुई अ जगलो उना है पिस प्टरा आखब्त एंदया हुई आखबड़ आखब एफुई लिए यहां भी जगरा आखबपश अजगा निए जगलो अग चसे करें प्रेहां हुई कर दो दो आखब़ हम दो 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 दोलित हैं जड़कान है… है ये सिपी तेरी वीकनेस वोई तेरे बच्चे अब मेरे पास हैं बस आधे घंटे में भाई रिलीज हो जाना चाहिए कौन हो तुम देविट भाई का बंदा हूं जिसको तुमने स्पोर्ट परेस्ट किया था तीन दिन से भाई को कस्टेडी में रखा है तुमने आधे में डेविट भाई रिलीज होने चाहिए नहीं तो अंजाम अच्छा नहीं होगा बात करने में टाइम वेस्ट मत करो गेट टुम पास्टर्ड देविट भाई को मैंने कबरेस्ट किया यह पागलों जिसी बाते कर रहा है बाहर कुछ भी हो जाए काड़ी से बाहर मत निकलन लेजेंड चाहो तो जस्टी को दे दो पर तुम मच जाओ डेविट भाई को मैंने कबरेस्ट किया और कैसे पता चलेगा मतलब वो है डेविट भाई सेर अब पोजिशन क्या है सर जच तुम्हारा चैरा भी नहीं देखेगा पांच जजार फाइन बरने को कहेगा देकर निकल जाना खिड़की और डूर लॉक कर लो संब भी तुम्हार लक्ष्मी पोन भी बात की थी मैंने महालक्ष्मी नजदीक आओ बताता हूं तेरे को यह केम समझ में नहीं आ रही है मैं कहा हूं ना मेरे पास आख वो बात नहीं है सर अधीकर मेरा चाहे कुछ भी कर लो महालक्षमी को बहुत बगबग कर रही थी इतना डरता है तो प्यार क्यों किया तेरा दुख देखके मुझे दया आ रही है हे सलमान मार डाल से सारी गोलिया दाग दे आसर दे से आसरे खब है उता है सrakस्वार के वर दे सुख ए भाद है संक दिए कि ईय बजिए हि हो उत बया है साऊब है झाल बन कि तो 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 कि अप्छुन को प्रपकत अ, प्रोड़ कि अप्रोड को तें तो न है, झाल के ंड़ा है, झाल कि अप्रुण है! खिर पो आपको अ byज लूग लूए ये विल कोई लूग्जी को अचिन अचीन है मार डाला उसे मार डाला क्या उसे तेरी महालक्षमी को नहीं मारा मैंने वो वो इस गाड़ी में है मता देखो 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 अपनी आखों से देखो देखो चाहो तो इसे ले जाओ बच्चों को छोड़ दो तो गेम कुछ समझाए नहीं किस्मत मेरी तरफ है किस्मत कभी भी एक तरफ ही नहीं होती हलो देखो तुम्हारे कहें मताबिक मैं डेविट भाई को छोड़ देता हूं आपको किसी को छोड़ने की जुरूत नहीं सर बच्चे सेफ हैं महा लक्ष्मी भी सेफ है मेरा नाम कृष्णा है श्री कृष्णा तो कुरुक्षेत्र में यूद के लिए रद चड़ा था तू किसले चड़ेगा आपको किसी काता था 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 नहीं मतावि किसले चाहा है अज़गा था प्रभ्चें अटे अज़गा था था भी सेफाड़ था धूद धार था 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 अँदारश को फड़ी बॉद पालोर था देता है कुछ समझे सर अब आपकी क्या पोजिशन है और्केश्ट्रा पोन वहां पर राजनात का परिवार शादी की दावत दे रहा है और तुम यहां पर खाने के बाद जरूर मार देना तेशी तो सुहाग राज की तयारी कार यहां आप आप पर शुहाग राज की तयारी कार तो